ये ऐसे बंद भी हो जाते हैं, ऐसे दबाएँगे तो ये ओपन हो जाएँगे। दो हुक हैं। मतलब इस स्पीड में भी ये गाड़ी स्टेबल लग रही है मुझे, हंड्रेड मतलब पलट नहीं रही है इतनी छोटी गाड़ी में। आगे देखिए आप, इन्होंने दो वाइपर दे रखे हैं, ठीक है। रेनो की क्विड में एक आता है, नैनो में एक आता था, इन्होंने दो दिया है। दोस्तों फ्रेम में जो आप ये क्यूट सी गाड़ी देख रहे हैं, ये एक गाड़ी नहीं है, ये एक सॉल्यूशन है। अगर आप डेली ऑफिस अप डाउन करते हैं और घंटों ट्रैफिक में परेशान होते हैं तो ये गाड़ी आपके लिए हो सकती है। दूसरी चीज़ ये है कि ये आपकी प्राइमरी कार नहीं हो सकती। और तीसरी चीज़ ये है, इस गाड़ी को नैनो से रिलेट मत करना, क्योंकि नैनो आईसी इंजन के साथ आती थी और ये इलेक्ट्रिक कार है, इसकी बहुत सारी खूबियां हैं। और नैनो इससे साइज में थोड़ी सी बड़ी थी, वो प्रॉपर फोर डोर कार थी और ये टू डोर कार है। तो सबसे बड़ी खूबी है इसका साइज। साइज काफ़ी छोटा है, काफ़ी कॉम्पैक्ट है ये गाड़ी। अगर मैं लंबाई की बात करूँ, तीन मीटर से थोड़ी सी कम है। और ऐसा नहीं है कि ये गाड़ी कॉम्पैक्ट है तो इसमें स्पेस नहीं है, स्पेस भी आपको भर भर के मिलता है। हालांकि ये टू डोर है लेकिन इसमें चार लोग बैठ सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि ये आपकी प्राइमरी कार नहीं हो सकती, उसके भी बहुत सारे रीज़न हैं, क्योंकि ये एक प्रॉपर कार नहीं है, इसको आप लॉन्ग डिस्टेंस में इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके स्पेसिफिकेशन की। बोनेट काफ़ी छोटा है इसका, लेकिन ये ओपन होता है और अंदर की चीज़ें मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। यहाँ पर आप वॉशर फ्लूइड डाल सकते हैं, यहाँ पर आप ब्रेक ऑयल डाल सकते हैं, यहाँ पर एसी की गैस रिफिल कर सकते हैं। ये आपको वाइपर मोटर दिख रही है। और इधर अंदर झांक के देखेंगे बैटरी होती है, सेकेंडरी बैटरी, वो यहाँ पर दिखाई देगी। जो मेन प्राइमरी बैटरी है जिससे मोटर चलेगी, वो ड्राइवर और को ड्राइवर की सीट के नीचे प्लेस की गई है। कितना क्यूट सा छोटा सा ये बोनेट है, ये देखिए आप। गाड़ी भले ही छोटी हो लेकिन किसी भी चीज़ की कमी नहीं की गई है। आगे अगर देखेंगे आप, लेफ्ट से राइट तक कनेक्टेड डीआरएल है और इधर एलईडी हेडलैम्प है, लो बीम और हाई बीम ऊपर नीचे है और यहाँ पर टर्न इंडिकेटर है। अगर आप यहाँ पर सेंटर में आएंगे जहाँ पर MG का लोगो है, इसको आप एक बार प्रेस करेंगे तो ये खुल जाएगा। आप यहाँ पर अपना जो है चार्जर कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आप इस गाड़ी को खरीदते हैं तो MG आपको 3.3 किलोवाट का एसी वॉल चार्जर देती है, जिसमें कि आपकी गाड़ी जीरो से हंड्रेड परसेंट सात घंटे में हो जाएगी। डीसी फास्ट चार्जिंग का कोई ऑप्शन नहीं है, कहने का मतलब है आपको जो गाड़ी है अपनी घर पे ही चार्ज करनी पड़ेगी। कोई भी इलेक्ट्रिक गाड़ी हो, आप जानना चाहते हो कि रेंज क्या है, बैटरी का साइज क्या है। बैटरी का साइज है 17.3 किलोवाट आवर, जो कि यहाँ पर प्लेस की गई है। और जो रेंज है MG क्लेम करती है 230 किलोमीटर की। अब चलती कितनी है वो भी बताएंगे जब इस गाड़ी को हम पूरा चला लेंगे लास्ट में। अब बात करते हैं टायर साइज की। टायर साइज है one forty five seventeen R twelve, मतलब कि 12 इंच का जो है इसमें रिम साइज है और काफ़ी छोटा है टायर। इसको आप अपग्रेड करेंगे तो आपकी रेंज हो सकता है कि कम हो जाए। ये जो क्रोम लाइन है मुझे काफ़ी अच्छी लगी, जो आगे से सीधे आपके ओ आर वी एम में कनेक्ट करती है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ओ आर वी एम में टर्न इंडिकेटर दिया हुआ है और इस ओ आर वी एम को आप इलेक्ट्रिकली एडजस्ट कर सकते हैं, आप इसको फोल्ड नहीं कर सकते। अब बात करते हैं रियर प्रोफाइल की। सबसे पहले आप ये देखिए गाड़ी की हाइट मेरी है छः फीट चार इंच। गाड़ी की हाइट अच्छी खासी है, उसमें हेडरूम में कितना फ़ायदा मिलता है वो अंदर जाके बात करेंगे। लेकिन जो आप पीछे देख सकते हैं ना, जो ये टेल लैंप है ये भी कनेक्टेड है लेफ़्ट टू राइट, और जो टेल लैंप का डिज़ाइन है कुछ इस तरीके का है। और चाहे आपकी हेडलैम्प हो या फिर टेल लैंप हो, ऑल एलईडी वाला सेटअप है। डिज़ाइन इस गाड़ी का पूरा बॉक्स ही है और पीछे से आप देख सकते हैं पूरी स्ट्रेट है ये गाड़ी। और इधर आपको जो है इंटरनेट इनसाइड की बैजिंग मिल जाती है, इधर MG का लोगो, यहाँ पर कॉमेट की बैजिंग, और लेफ्ट साइड में आपको मिलेगा ईवी का बैज। ये देखिए कुछ इस तरीके से इसकी जो है रियर प्रोफाइल में ये जो टेल लैंप है इस टाइप से ग्लो करती है। तो आप दिखाता हूँ इसका बूट स्पेस। ये डोर जो है खुल जाता है, नीचे जो है रिक्वेस्ट सेंसर दिया हुआ है। यहाँ पर किस टाइप से आप सामान रख सकते हैं वो देख सकते हैं। ये इसका जो है चार्जिंग केबल है, ये लैपटॉप बैग है और एक छोटा मोटा सामान हमने यहाँ पर रखा है। आपके दो या तीन लैपटॉप बैग आ जाएंगे बड़ी आसानी से। ये जो पीछे वाली सीट है आप इसको प्रॉपरली फोल्ड भी कर सकते हैं, ये 50-50 फोल्ड हो जाती है। अगर आप शॉपिंग वगैरह करने जाते हैं, सिर्फ दो लोग हैं, अपने सामान को पीछे से एक्सेस कर सकते हैं, बूट को एक्सेस कर सकते हैं और सामान पीछे रखकर आप छोटी मोटी दूरी भी तय कर सकते हैं। अब आप देखिए ना इसके जो एक गेट है इनका साइज काफ़ी बड़ा है। पीछे जो है हाइड्रोलिक लिफ्ट सपोर्ट मिलता है दोनों जगह। और मैं आगे आपको गेट का साइज दिखा देता हूँ, डोर का। ये देखिए कितना वाइड ओपन होता है और कितना बड़ा डोर है ये। इस डोर के सामने ये गाड़ी छोटी लग रही है मुझे। अब इधर आई है, जब डोर खुलाई है तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं, स्पेस देखिए कितना ज़्यादा मिलता है इस डोर में। और तीन कंपार्टमेंट दे रखे हैं यहाँ पर। यहाँ पर आप अपना बहुत सारा सामान रख सकते हैं और यहाँ पर अगर रखना चाहें तो रख सकते हैं। और डोर का जो वेट है काफ़ी अच्छा खासा है। कहने का मतलब है बिल्ड क्वालिटी में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया है गाड़ी में। काफ़ी बड़ी विंडशील्ड है। पीछे जो पैसेंजर है उनका दम ना घुटे, उनको क्लॉस्ट्रोफोबिक फील ना हो, उसके लिए यहाँ पर भी आपको जो है विंडो मिलती है। इसको आप ओपन नहीं कर सकते, लेकिन आप अंदर पूरा लाइट ले सकते हैं और बाहर देख सकते हैं। अंदर बैठने में ऐसा लगता है कि आप किसी प्लेन में बैठे हैं, जैसे प्लेन की विंडो होती है ना, वैसी है। हालांकि वो थोड़ी सी छोटी होती है, ये थोड़ी सी ज़्यादा बड़ी है। अब देखिए इसकी चाबी कितनी क्यूट है। चाबी में आपको तीन बटन मिलेंगे, आपका अनलॉक का, लॉक का और ये बूट ओपन करने का। और यहाँ पर दोनों डोर में आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिलेंगे और इसमें प्रॉक्सिमिटी सेंसर भी है। अगर आप गाड़ी के नज़दीक आएंगे तो ये अपने आप अनलॉक भी हो जाएगी। तो गाड़ी में चढ़ना उतरना काफ़ी आसान है, इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरी हाइट है छः फीट चार इंच, मुझे हेडरूम क्या मिल रहा है आगे की रो में। और वैसे इसको मैं रिक्लाइन भी कर सकता हूँ, जिसकी वजह से जो है मुझे थोड़ा सा और हेडरूम मिल जाएगा। अब बात यहाँ पर ये है कि जो इसकी सीट है इसमें हाइट एडजस्टमेंट का फीचर नहीं आता है और सीटें काफ़ी कुशनी है नो डाउट। अब इसका सेंटर कंसोल देखते हैं जो कि है ही नहीं। यहाँ पर आप इजीली यहाँ से यहाँ भी आ सकते हैं और यहाँ से इजीली आप इधर भी बैठ सकते हैं ड्राइवर सीट में। ये आपको मिलेगा गियर सेलेक्टर, वो भी वाइट कलर का है, काफ़ी क्यूट है, डी एन आर। और यहाँ पर जब आप चार्जिंग पे लगाएंगे गाड़ी, और आगे की दो ही विंडो को आप अप डाउन कर सकते हैं, और वो दोनों ऑटो है। ये ऑटो अप एंड डाउन है, ये ऑटो डाउन है। देखिए गाड़ी में सेफ्टी फीचर्स की कोई कमी नहीं है, इसमें दो एयरबैग आपको मिल जाते हैं और साथ के साथ हर एक पैसेंजर के लिए आपको सीट बेल्ट मिलती है। अगर कोई भी पैसेंजर सीट बेल्ट नहीं पहनता है तो आपके डिस्प्ले पे वार्निंग आएगी। और जैसे MG ने बताया कि इसका जो प्लेटफॉर्म है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, काफ़ी मजबूत है। ये एक्चुअल में ईवी के प्लेटफॉर्म में बनी हुई है। कई ऐसी गाड़ियां हैं मार्केट में जो आईसी इंजन वाले प्लेटफॉर्म में इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट कर दी जाती है, लेकिन इसके साथ ऐसा कुछ नहीं है। इस गाड़ी में आपको ग्लो बॉक्स नहीं मिलेगा, लेकिन आप अपना छोटा मोटा सामान यहाँ पर रख सकते हैं। सेंटर कंसोल में आपको कुछ नहीं मिलेगा, कप होल्डर वगैरह, लेकिन आप अपने कप को यहाँ पर रख सकते हैं, अपने ग्लास को यहाँ पर रख सकते हैं एसी वेंट के आगे, यानी कि आपकी जो कूल ड्रिंक है वो कूल रहेगी हमेशा। स्टीयरिंग व्हील का डिज़ाइन मुझे काफ़ी अच्छा लगा, जो इसका साइज़ है काफ़ी ठीक है, जो इसकी ग्रिप है काफ़ी अच्छी है, बटनों की क्वालिटी और डिज़ाइन मुझे काफ़ी अच्छा लगा। राइट साइड में आपके म्यूज़िक के कंट्रोल मिल जाएंगे और जो लेफ़्ट राइट वाले जो बटन है इससे आप इंस्ट्रूमेंट पैनल पे जो इंफॉर्मेशन है उसको देख सकते हैं, उसको आप स्क्रॉल कर सकते हैं इन बटन्स के थ्रू। इसका जो इंस्ट्रूमेंट पैनल है, इंफोटेनमेंट सिस्टम है, आपस में कनेक्टेड है। ये अलग-अलग दो स्क्रीन है, लेकिन इंटीग्रेशन इस टाइप का किया हुआ है कि दोनों एक जैसे लगते हैं। और जो इंस्ट्रूमेंट पैनल है वो 10.25 इंच का है इसका साइज, और जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है इसका साइज भी उतना ही है। धूप में भी हम इसको आसानी से देख सकते हैं, इसमें जो भी इंफॉर्मेशन आ रही है उसको हम रीड कर सकते हैं। ग्राफिक्स काफ़ी अच्छे हैं, मैं ये कहूँगा कि उतने क्रिस्प नहीं है, लेकिन हाँ डिसेंट है, इस टाइप की गाड़ी के लिए चलेगा। एनिमेशन जो आ रहे हैं वो काफ़ी एक्यूरेट है, काफ़ी स्मूथ है। अब बात कर लेते हैं इंफोटेनमेंट सिस्टम की। इसका जो टच कंट्रोल है वो ठीक ठाक है, ये भी उतना ज़्यादा क्रिस्प नहीं है, लेकिन क्वालिटी अच्छी है। रिस्पॉन्स देखिए आप, अच्छा काम कर रहा है। ये सारे गैजेट्स होने की वजह से ना ये गाड़ी कंप्लीट लग रही है, और इन सब की वजह से ये गाड़ी की जो प्राइस है मुझे लगता है कि ऊपर चले जाएंगे। और इसके लोअर वेरिएंट्स भी होने चाहिए मेरे हिसाब से, जिसमें आपको एक अच्छा म्यूज़िक सिस्टम मिल जाए, एसी मिल जाए, और उसके अलावा कुछ नहीं। गाड़ी में कनेक्टेड कार फीचर्स हैं दुनिया भर के, पुश स्टार्ट बटन की ज़रूरत नहीं है इस गाड़ी में, इसमें है ही नहीं। अब इस गाड़ी को रेडी करना है तो क्या करना है, आपने गाड़ी के अंदर बैठ कर आपको दो बार ब्रेक पेडल को दबाना है, आपकी गाड़ी जो है रेडी हो जाएगी चलाने के लिए। और यहाँ पर आपको लिखा हुआ दिखाई देगा रेडी। इसमें जो एसी आपको मिलेगा वो आपको मिलेगा मैनुअल, और जो एसी की इंफॉर्मेशन है ना आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम में भी आएगी। ये आप देख सकते हैं, सबसे ज़्यादा कूलिंग में रहेगा लो में, फिर थोड़ा कम level one, level two, level three, level four और हाई, मतलब कि इसमें आपका हीटर ऑन हो जाएगा। और रीसर्कुलेशन का जो बटन है बीच में दिया हुआ है, और डिफॉगर का ऑप्शन है यहाँ पर दिया हुआ है। और ये बटन जो आपको दिख रहा है ये आपका मोड है, जैसे कि आपको इको में चलानी है, नॉर्मल में चलानी है, स्पोर्ट्स मोड में चलानी है, तो यहाँ पर आपको ये मोड का बटन मिलता है। आप इसको प्रेस करते रहेंगे, तो मोड अगर चेंज होंगे तो आपको डिस्प्ले में दिखाई देगा आपके इंस्ट्रूमेंट पैनल में। गाड़ी इतनी छोटी है लेकिन इसमें आपको रियर डिफॉगर भी मिलेगा। देखो लाइंस देख सकते हैं आप। फोर सीटर ये गाड़ी है। अब आपको बताते हैं कि इस गाड़ी के पीछे एंटर कैसे करना है। ये आपको लीवर मिलता है, इसको डाउन करिए, इसको आगे करिए। अब यहाँ से पीछे जाया जा सकता है और पीछे देख सकते हैं कि कैसे ये बैठे हुए हैं। और इनकी हाइट फाइव फीट नाइन इंच है। लेग रूम मिल रहा है और हेड रूम तो अच्छा खासा मिल रहा है। मेरी हाइट छह फीट चार इंच है, मुझे हेड रूम अच्छा खासा मिल रहा है और ये लेग रूम मुझे अच्छा खासा मिल रहा है। मेरे डैशबोर्ड में टच नहीं हो रहे हैं पैर। तो कहने का मतलब ये है कि ऐसा नहीं है कि इसमें पीछे सीटें दी है तो बंदा बैठ नहीं सकता, प्यार से बैठ भी सकता है इस गाड़ी में, लेकिन लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल नहीं कर सकता। अब जैसे सेवन सीटर की थर्ड रो होती है ना, उस टाइप का स्पेस है इसमें। अंडर थाई सपोर्ट पीछे थोड़ा सा कम मिलता है, इसलिए ज़्यादा।